पहले जोदपूर पहुंचेंगे उसके बाद भारत सेवा संस्थान की और से आईजित दिव्यांग शेविर में विशामिल होंगे जोदपूर में रात्री विश्राम करने के बाद उनका कारिकरम पस्तावित है तो कल चेटी चन महुटसव का भी वो शुभारम करेंगे जिसके बाद दो पहर एक बज़े बार मेर पहुंचेंगे जहां शाम चार बज़े महंगाई के विरूद में जनसभा को संबोधित है इसके बाद शाम 6 बजे जिला कलेक्टरेट में अधिकारियों के साथ वो बैठक करेंगे कल बार मेर में ही रात्री विश्राम प्रस्तावित रहेगा वही तीन अप्रेल को जैपूर लोटने का कारिकरम हैगा तो आपको बता दे बज़ट घुशनाओं के बाद से लगातार मुख्यमंत्री अशुक गहलोत अक्टिव मूट में नज़र आ रहे हैं ऐसे में उनका मारवार दोड़ा रहेगा दोड़ा रहेगा उसमें लगातार वो कई मुद्दों पर चर्चा करेंगे अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे इसे दोरे के दोरान बाड में जाने का भी उनका प्लान है वहीं जोद्पुर से भी वो जोड़ सकते हैं आपको बता दे इससे पहले उनका जोद्पुर दोरा रहा था और तमाम अधिकारियों के साथ उनकी मुलाकाते हुई थी आपको बता दे मुख्यमंत्री अशोग गहलोत मारवार दोरे पर रहेंगे वहीं बाड मेर में महंगाए के विरोध वो जिकारियों से बात करेंगे बैठक लेंगे तो मुख्यमंत्री अशोग गहलोत मिशन मारवार पर पहुँच चुके हैं महंगाई के विरोध में लगातार वो जनसंपक भी करेंगे साथ ही अधिकारियों से बात करेंगे और इसी खबर पर जादा अपडेट देने हैं के लिए हमारे साथ जोड़ चुके हैं जोद्पूर से अफ्रोज पठान जी अफ्रोज मुख्यमंत्री का मारवार दोरा है क्या कोच उनका कारिक्रम रहेगा मानिय मुख्यमंत्री आज विशेश्मयान से बारा बजे जोद्रू पजा रहेंगे पहले जोद्पूर उसीम गेलो जहां पर बार बजेश्मयान से वहाँ जोद्पूर रात्री में विस्राम रहेंगे इसके बार मेर में चे बजे जिले का लक्टर में अधिकरियों के साथ में बैठक करेंगे और कल बार मेर मेर रात्री में विस्राम है वहीं से विशेश्मयान से अपरेल जहपूर लोटने का कारिक्रम रहेगा जो बिल्कुल अवरोज माना जो रहा है जिस तरीके से महंगाई की विरोध में कॉंग्रिस लगातार प्रदेशन करी है ऐसे में ये बाढ़ मेर दोरा भी उनका कुछ खास रहने वाला है जी में, इसमें जन्सबा के अंदर संब्दिद करना एंगे में प्रदिद करना देखे इसमें को रहenne है जो लोगों की आप पे ज्ञूट हो रहे है और क्या उनका अपड़ने रहता है